हाय फ्रेंड्स, मैं टेक्निकल गुप्ता सर। आज हम लोग देख रहे हैं कि 18 फरवरी को जिन बच्चों का साइंस का एग्ज़ाम है, 10th class के बच्चों का, उनके लिए vvi question देख रहे हैं। ये है फिजिक्स का क्वेश्चन, फिजिक्स का vvi question है जो चैप्टर वन का है। चैप्टर वन में हम लोग देख रहे हैं पहला क्वेश्चन है, दाढ़ी बनाने के लिए किस दर्पण का प्रयोग करते हैं? दाढ़ी बनाने के लिए किस दर्पण का प्रयोग करते हैं? अवतल दर्पण का प्रयोग करते हैं। उसी तरह दूसरा नंबर क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। दूसरा नंबर क्वेश्चन कह रहा है, ऐसे पदार्थ जिससे होकर प्रकाश आसानी से पार कर जाता है उसे क्या कहते हैं? ऐसा पदार्थ जिससे होकर प्रकाश आसानी से पार कर जाता है उसे पारदर्शी पदार्थ कहते हैं। उसी तरह तीसरा नंबर क्वेश्चन देखते हैं, किसी माध्यम का अपवर्तनांक यू, यू लिखते हैं उसको म्यू बोलते हैं। यू या म्यू का मान क्या होता है? साइन आई बट्टा साइन are. इसे स्नेल का नियम भी कहते हैं, स्नेल का नियम इसे कहते हैं, आप लोग याद रखिएगा इस चीज़ को। चौथा नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं, किस दर्पण से वस्तु का बड़ा प्रतिबिंब बनता है? अवतल दर्पण से। नेक्स्ट देख रहे हैं, टू डी क्षमता वाले लेंस का फोकसांतर कितना होता है? तीस सेंटीमीटर। निर्गत किरण एवं अभिलंब के बीच के कोण को क्या कहते हैं? निर्गत किरण एवं अभिलंब के बीच को कोण को निर्गत कोण कहते हैं। सातवां नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं हम लोग, गोलीय दर्पण में फोकसांतर एवं वक्रता त्रिज्या के बीच संबंध क्या चीज का होता है? R equal to two F, R बराबर दो एफ यानी दो गुना फोकस होता है तब त्रिज्या होता है। उस अगला नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं, एट नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं, मोटर गाड़ी के चालक के सामने लगा दर्पण कौन सा होता है जो साइड मिरर में लगता है? उसको उत्तल दर्पण कहते हैं, उसको उत्तल दर्पण कहते हैं। उत्तल दर्पण में छोटा प्रतिबिंब बनता है, इस बात को भी ध्यान रखेंगे। नाइन नंबर क्वेश्चन है, उत्तल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब कैसा होता है? काल्पनिक और सीधा प्रतिबिंब बनता है और वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बनता है। दसवां नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं, अवतल दर्पण की फोकस दूरी उसकी वक्रता त्रिज्या की क्या होती है? उसकी आधी होती है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, आगे ग्यारह नंबर क्वेश्चन पे आते हैं। तो ग्यारह नंबर क्वेश्चन हमारा कह रहा है क्या, देख रहे हैं ग्यारह नंबर, प्रकाश किस प्रकार के पथ में गमन करती है? प्रकाश हरदम सीधी रेखा में गमन करती है, इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। सौर ऊर्जा को संचालित करने के लिए किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है? जो सौर ऊर्जा होता है उसे संचालित करने के लिए किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है? तो अवतल दर्पण, सोलर कुकर में भी अवतल दर्पण का प्रयोग होता है, ध्यान रखिएगा। सभी दूरियां किससे मापी जाती है? सभी दूरियां गोलीय दर्पण के ध्रुव से मापी जाती है, ध्यान रखिएगा आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, प्रकाश के किरणों के समूह को क्या कहते हैं? प्रकाश के किरणों के समूह को किरण पुंज कहते हैं। और अगला क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ रहा है, इसीलिए आप लोग ध्यान रखिएगा। दर्पण का सूत्र क्या होता है? One by V plus one by U equal to one by F, बस इतना ही। या फिर कह सकते हैं one by U plus one by V equal to one by F, ऐसे भी लिखा जा सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप लोग पढ़े हैं, मैथ में पढ़े हैं, इधर का उधर भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। प्रकाश किस प्रकार का तरंग है? सोलह नंबर क्वेश्चन, प्रकाश किस प्रकार का तरंग है? अनुप्रस्थ तरंग है। सत्रह नंबर क्वेश्चन हम लोग देख रहे हैं क्या, आँख कान के डॉक्टरों द्वारा किस दर्पण का प्रयोग होता है? आँख, कान, दांत, नाक के डॉक्टर द्वारा अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है, ध्यान रखिएगा आप लोग। नेक्स्ट है सर्च लाइट, टॉर्च, वाहन के हेडलाइट, हेडलाइट जो होता है ना, आगे जो लाइट होता है उसमें किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है? तो अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। किस दर्पण द्वारा वस्तु का काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है? अवतल दर्पण द्वारा वस्तु का काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है। <clears throat> अगर कहते हैं नेक्स्ट, बत्तीस सेंटीमीटर वक्रता त्रिज्या वाले उत्तल दर्पण की फोकस दूरी कितनी होगी? तो बत्तीस का आधा, बत्तीस का आधा फोकस दूरी वक्रता त्रिज्या की क्या होती है? आधी होती है, तो बत्तीस का आधा तो सोलह हो जाएगा। ध्यान रखिएगा आप लोग। आगे बढ़ते हैं दूसरा नंबर चैप्टर पे। दूसरा नंबर चैप्टर प्रकाश का अपवर्तन। सेकेंड नंबर चैप्टर की तरफ बढ़ रहे हैं तो सेकेंड नंबर चैप्टर हमारा कह रहा है क्या कि पहला क्वेश्चन, निर्वात में प्रकाश की चाल कितनी होती है? निर्वात में प्रकाश की चाल तीन गुना दस का पावर आठ, तीन गुना दस का पावर आठ। आगे देख रहे हैं क्या कि जब प्रकाश की किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम की ओर जाती है तो क्या होता है? विरल माध्यम से सघन माध्यम की ओर जाती है तो क्या होता है? अभिलंब की ओर मुड़ जाता है। मतलब हवा से जब कांच में प्रवेश करते हुए पानी में जा रहा है तो विरल माध्यम से सघन माध्यम में जा रहा है। विरल हो गया हवा और सघन हो गया पानी, तो सघन जब घना क्षेत्र आता है तो क्या होता है? अभिलंब की ओर मुड़ जाता है। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख रहे हैं, जब प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम की ओर यानी घना क्षेत्र से खाली जगह पे जा रहा है, हवा में जा रहा है, तो अभिलंब से दूर हो जाती है, ध्यान रखिएगा। हीरा का अपवर्तनांक कितना होता है? तीन दशमलव चार दो, सॉरी दो दशमलव चार दो। हीरा का अपवर्तनांक दो दशमलव चार दो होता है। पानी का अपवर्तनांक कितना होता है? एक दशमलव तीन तीन, एक दशमलव तीन तीन। ध्यान रखिएगा, ये दोनों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ सकता है कल के एग्जाम में। पानी में प्रकाश की चाल कितनी होती है? तो लिखेंगे क्या? दो लाख पच्चीस हजार किलोमीटर पर सेकंड, दो लाख पच्चीस हजार किलोमीटर पर सेकंड होती है।
अगला क्वेश्चन हम लोग देख रहे हैं क्या कि कांच में प्रकाश की चाल कितनी होती है? तो दो लाख किलोमीटर पर सेकंड होती है। कांच में प्रकाश की चाल दो लाख किलोमीटर पर सेकंड होती है। नेक्स्ट देख रहे हैं, आपतित किरण और निर्गत किरण के बीच के की दूरी को क्या कहा जाता है? आपतित किरण और निर्गत किरण के बीच की दूरी को क्या कहा जाता है? पार्श्विक विस्थापन कहा जाता है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है नौवां नंबर क्वेश्चन, किसी ठोस कोण पर झुके हुए दो समतल पृष्ठों के पृष्ठों के बीच घिरे किसी पारदर्शक माध्यम को क्या कहा जाता है? तो उसको प्रिज्म कहा जाता है। प्रिज्म पांच सतह से होकर घिरा हुआ रहता है, ध्यान रखिएगा आप लोग, पांच सतह से घिरा हुआ होता है प्रिज्म, तो उसको प्रिज्म कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं तो आगे क्वेश्चन हमारा है <clears throat> दसवां नंबर क्वेश्चन, प्रिज्म में आपतित किरण तथा निर्गत किरण के बीच के कोण को क्या कहा जाता है? विचलन कोण कहा जाता है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं, उत्तल लेंस को और किस नाम से जाना जाता है? उत्तल लेंस को अभिसारी लेंस कहते हैं। उत्तल लेंस को अभिसारी लेंस कहते हैं। बारह नंबर क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, अवतल लेंस को किस नाम से जानता जाना जाता है? अपसारी लेंस के नाम से जाना जाता है। यही दर्पण में इसका अपोजिट हो जाता है, दर्पण में इसका अपोजिट हो जाता है, इस बात का ध्यान रखिएगा आप लोग। आगे बढ़ते हैं, आगे क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं तो आगे क्वेश्चन कौन सा है? तेरह नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं। तेरह नंबर क्वेश्चन कह रहा है एक अवतल लेंस की फोकस दूरी 20 सेंटीमीटर है तो उसकी क्षमता क्या होगी? पाँच डायोप्टर। डायोप्टर को डी से भी सूचित किया जाता है, माइनस में चला जाएगा क्योंकि फोकस दूरी 20 सेंटीमीटर है। ये आप लोग पढ़े होंगे कैसे इसको निकाला जाता है। चौदह नंबर क्वेश्चन है, जब आपतन कोण जीरो है तो अपवर्तन कोण क्या होगा? जीरो डिग्री सेल्सियस, जीरो ये भी होगा सेल्सियस नहीं। जब आपतन कोण जीरो है तो अपवर्तन कोण क्या होगा? जीरो हो जाएगा। पंद्रह नंबर क्वेश्चन कह रहा है प्रकाश की चाल सबसे अधिक कब कहाँ होती है? प्रकाश की चाल सबसे अधिक निर्वात में होती है, मतलब सीधा निर्वात गमन कर रहा है वहाँ प्रकाश की चाल सबसे अधिक होती है। सोलह नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं हम लोग, एक उत्तल लेंस होता है, उत्तल लेंस कैसा होता है? बीच की अपेक्षा किनारे पर मोटा होता है। उत्तल लेंस बीच की अपेक्षा किनारे पे मोटा होता है, बीच की अपेक्षा किनारे पे मोटा होता है, इस चीज़ को ध्यान रखेंगे लोग। आगे कह रहा है क्वेश्चन, आप लोग चश्मे में भी देखते होंगे, सत्रह नंबर क्वेश्चन कह रहा है, स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? स्पेक्ट्रम हरदम प्रिज्म से ही बन सकता है, दूसरा नहीं बन सकता है। अठारह नंबर क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं तो देख रहे हैं अठारह नंबर क्वेश्चन, एक मीटर फोकस दूरी वाले उत्तल लेंस की क्षमता वन डाइऑप्टर होगी, कोई दिक्कत नहीं है, पढ़े होंगे आप लोग निकालना। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, दस ओम और बीस ओम के दो प्रतिरोधों को श्रेणी क्रम में जोड़ने पर समतुल्य प्रतिरोध होगा, तीस ओम होगा, ध्यान रखिएगा आप लोग। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन की तरफ, तो सोडियम को कहाँ सुरक्षित रखा जाता है? तो सोडियम को किरोसिन तेल में सुरक्षित रखा जाता है। अगर सोडियम को किरोसिन तेल में से निकाल देंगे तो वो जलने लगेगा, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। आगे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं तो तीसरा नंबर पार्ट आ जाता है मानव नेत्र। मानव नेत्र तीसरा नंबर पार्ट देखते हैं। सामान्य दृष्टि वाले युवक के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कितनी होगी? तो 25 सेंटीमीटर। नज़दीक कोई वस्तु को रख के देखा जाता है तो 25 सेंटीमीटर दूरी हम देख सकते हैं, ये सामान्य नेत्र है। और दूरी बिंदु तो अनंत है, दूर अब चांद को देख लेते हैं, उतना उससे ज़्यादा दूर क्या देखिएगा। दूसरा नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं, क्या आँख का वह भाग जिस पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है क्या कहलाता है? रेटिना या दृष्टिपटल। इंग्लिश में रेटिना बोलते हैं, हिंदी में दृष्टिपटल कहते हैं। इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ये आप लोग पढ़े होंगे। बायो में भी पढ़ना है और फिर आप लोग को फिजिक्स में भी पढ़ना है। देख रहे हैं तीसरा क्वेश्चन, निकट दृष्टि दोष का उपचार किस प्रकार के लेंस से किया जाता है? किसी वस्तु को निकट दृष्टि दोष हो गया है यानी दूर का चीज़ नहीं दिखाई दे रहा है, तो अवतल लेंस से बने चश्मे का जब प्रयोग करेंगे ना तो दूर का वस्तु दिखने लगेगा, यानी निकट दृष्टि दोष उसका ठीक हो जाएगा। चौथा नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं, <clears throat> जस्ट इसका उल्टा है, दूर दृष्टि दोष दोष का उपचार किस लेंस का प्रयोग करते हैं? तो उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं, यानी दूर दृष्टि दोष, नज़दीक का वस्तु नहीं दिख रहा है। पांचवा नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं, सामान्य नेत्र अधिकतम कितनी दूरी तक की वस्तुओं को साफ साफ देख सकता है? अभी बतलाए हैं, चांद देख लेते हैं आप, अब कितना दूर देखिएगा, अनंत। थोड़ी देर पहले ये भी क्वेश्चन बताए थे, छठा नंबर क्वेश्चन, एक प्रिज्म में कितने सतह से घिरा हुआ है? तो पांच सतह से घिरा हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है। श्वेत प्रकाश जब एक प्रिज्म से होकर गुजरता है तो वह वर्ण यानी रंग, वर्ण मतलब होता है रंग, सबसे कम विचलित करता है लाल रंग, इसीलिए खतरा का प्रयोग लाल रंग होता है, यानी विचलता कम है, स्लिप कम करता है, यानी उन्हें भटकता कम है, विचलन उसका कम होता है, इसीलिए लाल का प्रयोग करते हैं, दूर से ही दिखाई दे सके। आठवां नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं, किस दृष्टि दोष में किसी वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना के पीछे बन जा रहा है? रेटिना के पीछे बन रहा है तो दूर दृष्टि दोष में किसी वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना के पीछे बन रहा है तो दूर दृष्टि दोष।
रेटिना के आगे बन रहा है तो निकट दृष्टि दोष, याद रखिएगा। नौवा नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं क्या, श्वेत प्रकाश के वर्ण विक्षेपण में किस रंग का विचलन सबसे अधिक होता है? तो बैगनी का होता है, बैगनी ज़्यादा विचलता है, वो ज़्यादा घूमने लगता है। दस नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं, श्वेत प्रकाश के वर्ण विक्षेपण में किस रंग का विचलन सबसे कम होता है? अभी थोड़ी देर पहले भी बताए हुए थे, लाल रंग का विचलन सबसे कम होता है। आगे बढ़ते हैं ग्यारह नंबर क्वेश्चन की तरफ। ग्यारह नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं, आकाश का रंग नीला किस कारण दिखाई देता है? तो प्रकीर्णन के कारण दिखाई देता है। समुद्र, समुद्र में पानी का प्रकीर्णन होता है ना, उसके कारण दिखाई देता है। बारह नंबर का क्वेश्चन, सूर्योदय और सूर्यास्त के समय सूर्य लाल किस कारण से दिखाई देता है, या रक्ताभ भी बोल सकता है? तो प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण ये भी दिखाई देता है। अंतरिक्ष यात्री को आकाश का रंग कैसा दिखेगा? काला दिखेगा, वहाँ पे कुछ है ही नहीं, वायुमंडल है ही नहीं, तो काला दिखेगा ही एकदम। आगे देख रहे हैं क्या हम अगला क्वेश्चन, किसी क्लोराइड विलयन में, किसी क्लोराइड विलयन में, किसी कोलाइड विलयन में निलंबित कणों से प्रकाश के प्रकीर्णन को क्या कहा जाता है? टिंडल प्रभाव। ध्यान रखिएगा आप लोग, टिंडल प्रभाव। आगे देख रहे हैं पंद्रह नंबर क्वेश्चन, जो नेत्र निकट निकट स्थित वस्तु को साफ नहीं देख पाता है, यानी नज़दीक नहीं देख रहा है, यानी दूरदृष्टि दोष थोड़ी देर पहले ऊपर बतलाए हुए हैं। सोलह नंबर क्वेश्चन देखते हैं, किसी माध्यम में छोटे छोटे कणों के निलंबन को क्या कहा जाता है? कोलाइड कहा जाता है। तारे किस कारण टिमटिमाते नजर आते हैं? वायु के अपवर्तन के कारण। वायु के अपवर्तन के कारण तारे टिमटिमाते हुए दिखाई देते हैं। अठारह नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं, जरा दूरदर्शिता दृष्टि दोष को किस प्रकार के चश्मे से दूर किया जाता है? तो बेलनाकार लेंस से बने चश्मे का जब प्रयोग करेंगे ना तो वो बीमारी दूर हो जाएगा। उन्नीस नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं, आँख अपने लेंस की फोकस दूरी को बदलकर दूर या निकट की वस्तु को साफ-साफ देख सकता है, आँख के इस गुण को क्या कहते हैं? समंजन क्षमता कहते हैं। आगे देख रहे हैं बीस नंबर और लास्ट क्वेश्चन इस चैप्टर का देख रहे हैं, नेत्र लेंस की फोकस दूरी कम हो जाने से कौन सी दृष्टि दोष होती है? निकट दृष्टि दोष होती है। आगे बढ़ रहे हैं अगला चैप्टर की तरफ, चौथा नंबर चैप्टर की तरफ चल रहे हैं। इस ये फिजिक्स में पांच ही चैप्टर है, चौथा चैप्टर की तरफ चल रहे हैं। चौथा नंबर चैप्टर कह रहा है पहला क्वेश्चन, आवेश का एसआई मात्रक क्या है? आवेश का एसआई मात्रक क्या है? कुलाम है। आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और घंटी बजा दीजिए। आप लोग को विशेष तैयारी कराई जाएगी, सब चीज़ की तैयारी कराई जाएगी, टेंथ क्लास हो, ट्वेल्थ क्लास हो या कोई भी news मिले, सब चीज़ का news दिया जाएगा मेरे चैनल पर, इसलिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। दूसरा नंबर क्वेश्चन आप लोग को दिखा रहे हैं। दूसरा नंबर दूसरा नंबर क्वेश्चन कह रहा है विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या होता है? विद्युत धारा का एसआई मात्रक एम्पियर होता है। एम्पियर को ए से सूचित करते हैं, कूलाम को सी से सूचित करते हैं। परमाणु प्राय क्या होते हैं? विद्युत उदासीन होते हैं। परमाणु प्राय विद्युत उदासीन होते हैं। अगला नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं, परमाणु के नाभिक में क्या उपस्थित होता है? परमाणु के नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होता है। ये कैसे निकालते हैं आप लोग क्लास में पढ़े होंगे लोग। विद्युतीय विभव का एसआई मात्रक क्या होता है? वोल्ट होता है। एक आवेशित वस्तु का विभव क्या होता है? शून्य होता है। एक धनावेशित वस्तु का विभव क्या होता है? धनात्मक होता है। विभवांतर का एसआई मात्रक वोल्ट होता है। ये इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है सारा, आप लोग देखते चलिएगा लोग। विभवांतर का एसआई मात्रक क्या होता है? वोल्ट होता है। सेलों के समूह को क्या कहते हैं? बैटरी कहते हैं। प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है? ओम होता है। प्रतिरोधकता का एसआई मात्रक क्या होता है? ओम मीटर होता है। विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति को क्या कहा जाता है? जनित्र कहा जाता है। लघु पथन के समय परिपथ में विद्युत धारा का मान क्या होता है? बहुत अधिक होता है। जब लघु पथन होता है तो उस समय विद्युत धारा का मान बहुत अधिक होता है। शॉर्ट सर्किट जब होता है ना, उस समय की बात कर रहा है। अगला नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं क्या, चौदह नंबर क्वेश्चन, विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक क्या होता है? विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक क्या होता है? वाट होता है। हमारे घरों में जो विद्युत आपूर्ति की जाती है वह क्या कितनी होती है? 220 वोल्ट पर प्रत्यावर्ती धारा होती है। नेक्स्ट देख रहे हैं क्या, सोलह नंबर क्वेश्चन, जब किसी चालक तार से विद्युत धारा प्रवाहित होता है तो गतिशील कण होते हैं, कौन से? इलेक्ट्रॉन। सत्रह नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं, आमीटर को विद्युत परिपथ में कैसे जोड़ा जाता है? तो श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। आप लोग याद करते चलिए, इसीलिए बोल के हम कर रहे हैं वीडियो की आप लोग याद करते चलिए, सुनिएगा याद होगा। बहुत इंपॉर्टेंट है साइंस का और मैथ का एग्जाम। मैथ का भी मैंने अपलोड किया हुआ है, आगे जो जो सब्जेक्ट का एग्जाम पड़ेगा सब चीज़ का मैं अपलोड करूँगा, इसलिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रख लें। अगला नंबर क्वेश्चन हम लोग देख रहे हैं क्या, अठारह नंबर क्वेश्चन, विद्युत परिपथ की शक्ति क्या होती है? We square by are. ध्यान रखिएगा, ये सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बहुत ज़्यादा।
विद्युत धारा की प्रबलता का एसआई मात्रक एम्पियर होता है। बीस नंबर देखते हैं, एक के डब्ल्यू एच किलो वाट घंटा बराबर कितना जूल होता है? तीन दशमलव छः गुना दस का पावर सिक्स जूल होता है। इक्कीस नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं, किलो वाट घंटा के डब्ल्यू एच किसका मात्रक है? विद्युत ऊर्जा का मात्रक है। आपके घरों में जो बिजली भी सप्लाई होती है तो किलो वाट घंटा के हिसाब से सप्लाई होती है। आगे देख रहे हैं छब बाईस नंबर क्वेश्चन, विद्युत बल्ब का फिलामेंट क्या चीज़ का बना होता है? टंगस्टन का बना होता है। यानी हम आप लोग को पहले भी बताए हुए थे, पहले के क्लास में भी बताए हुए थे, विद्युत बल्ब का फिलामेंट टंगस्टन का बना होता है। और ये जो होता है हीटर जो होता है, जो गर्मी देता है, वो नाइक्रोम का बना होता है। और पंखे का कॉइल होता है वो कॉपर का बना रहता है। ये सब पहले भी समझाए हुए हैं, पहले का वीडियो भी आप लोग देख सकते हैं। तेईस नंबर क्वेश्चन देख रहा है क्या, उच्च प्रतिरोध वाले पदार्थों को क्या कहा जाता है? प्रतिरोधक कहा जाता है। चौबीस नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं, <clears throat> इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन, विद्युत हीटर, अभी हीटर की बात बताएँ हैं, विद्युत हीटर में कौन सा तार का प्रयोग, कुंडली के लिए किस तत्व का प्रयोग किया जाता है? तो नाइक्रोम की तार का प्रयोग किया जाता है, अभी थोड़ी देर पहले बताए हुए हैं। और पंखा का कॉइल, तो पंखा का कॉइल बनाया जाता है कॉपर के तार का। आगे देख रहे हैं नेक्स्ट पांचवा नंबर चैप्टर देख रहे हैं, विद्युत धारा का चुंबक प्रवाह। पहला क्वेश्चन इसमें कह रहा है क्या, विद्युत चुंबकीय प्रेरण की खोज किसने की? फैराडे ने की थी। दूसरा नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं क्या, विद्युत जनित परिवर्तित करता है, यानी जनरेटर जो होता है, जनरेटर वो परिवर्तित करता है, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। तीसरा नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं, विद्युत मोटर परिवर्तित करता है विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में, यानी इसका उल्टा होता है। चौथा नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं, विद्युत धारा का चुंबकीय प्रवाह किसने खोज निकाला? ऑस्टेड ने खोजा था। पांचवा नंबर क्वेश्चन, चुंबकीय क्षेत्र में धारावाही तार पर लगने वाले बल की दिशा किस नियम, नियम से जानी जाती है? फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम। वीडियो डाले हुए हैं फ्लेमिंग का बायां हाथ दायां हाथ, आप लोग देख लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। छठा नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं, विद्युत चुंबक बनाने के लिए प्रायः किस पदार्थ का के छड़ का उपयोग किया जाता है? नरम लोहे का बनाया जाता है। सातवां नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं, विद्युतमय तार समानतः कैसा होता है? लाल रंग का होता है, विद्युतमय तार लाल रंग का होता है। और दूसरा का तार ब्लैक कलर का होता है, जो ठंडा तार होता है, इसको प्लस भी बोलते हैं, इसे इसको ध्यान रखिएगा। आठवां नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं, <clears throat> विद्युत उपकरण का धातु आवरण जोड़ा जाता है भू तार से, यानी अर्थिंग सुने हैं, अर्थिंग वही अर्थ वायर है। नाइन नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं हम लोग, नाइन नंबर क्वेश्चन में कह रहा है क्या, दिक परिवर्तक युक्त जनित उत्पन्न करता है, दिष्ट धारा को उत्पन्न करता है। दसवां नंबर क्वेश्चन हम लोग देख रहे हैं, विद्युत जनित्र का सिद्धांत आधारित है, विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पे आधारित है। आगे बढ़ रहे हैं हम लोग क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं आगे। छठा नंबर भी पार्ट है, सिक्स पार्ट भी है, वो भी देख लेंगे हम लोग। ग्यारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है क्या कि विद्युत फ्यूज आधारित होता है, धारा के ऊष्मीय प्रवाह पर आधारित होता है। ध्यान रखिएगा आप लोग, आप लोग को बताते चल रहे हैं। बारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है क्या, पवन विद्युत जनित्र में पवन की चाल कम से कम कितनी होती है, पंद्रह किलोमीटर पर आवर। नेक्स्ट देख रहे हैं क्वेश्चन, किसी बल्ब में एक मिनट में 120 कूलाम्ब आवेश प्रवाहित हो रहा है तो विद्युत धारा का अनुमान क्या होगा, दो एम्पियर होगा। चौदह नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं, फ्लेमिंग के वाम हाथ नियम के अनुसार अंगूठा किसकी दिशा, फ्लेमिंग पहले भी बताए हुए हैं, ठीक है, दायां हाथ बायां हाथ वीडियो डाले हुए हैं, आप लोग देख लीजिएगा, बल पे आधारित होता है। <clears throat> पंद्रह नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं, किसी विद्युत धारावाही सीधी लंबी परखनलिका में भीतर चुंबकीय क्षेत्र होता है, इसके सिरे की ओर जाने पर घटता है। तो ये क्वेश्चन जो है, क्वेश्चन है हमारा कि पंद्रह नंबर, किसी विद्युत धारावाही सीधी लंबी परिनालिका के भीतर चुंबकीय क्षेत्र होता है, तो जैसे जैसे जाएंगे कोना पे सिरे की ओर जाते हैं तो वही घटने लगता है। सोलह नंबर क्वेश्चन है, स्विच लगाया जाता है गर्म तार में कभी भी लगाया जाता है। सत्रह नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं, विद्युत परिपथ में विद्युत फ्यूज जोड़ा जाता है, विद्युतमय तार से जोड़ा जाता है। अठारह नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं, विद्युत फ्यूज दुर्घटना से रक्षा कर सकता है, लघु पथन और अतिभारण दोनों के समय। उन्नीस नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं, घरेलू वायरिंग में स्विच किस तार में लगाया जाता है, विद्युतमय तार में, यानी प्लस में लगाया जाता है, प्लस में लगाया जाता है, आप लोग ध्यान रखिएगा। बीस नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं, ठंडा यानी उदासीन भी बोल सकते हैं उसको, तार का प्रयोग रंग कैसा होता है, करियक्का जो तार होता है ना वही होता है ठंडा तार। आगे बढ़ते हैं, छठा नंबर पार्ट पे आते हैं, ज़्यादा अब है नहीं, आखिरी ख़त्म हो गया, एक पेज और है, देख लीजिए आप लोग। तो कह रहा है क्या, सौर सेल बनाने के लिए उपयोग में लाए जाने वाला पदार्थ कौन सा है, तो सिलिकॉन के तार का प्रयोग किया जाता है, सिलिकॉन के तार का प्रयोग किया जाता है। दूसरा नंबर क्वेश्चन है, कार्य करने की क्षमता को क्या कहा जाता है? ऊर्जा कहा जाता है। तीसरा नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं, जो दहन दहन मतलब होता है जलना, दहन कर ऊष्मा उत्पन्न करते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? ईंधन, ईंधन कहा जाता है। चौथा नंबर क्वेश्चन देखते हैं, सूर्य और अन्य तारों के ऊर्जा को क्या कहा जाता है? नाभिकीय संलयन अभिक्रिया के कारण होता है। नाभिकीय संलयन, सूर्य या तारा का कोई भी ऊर्जा होता है तो वो नाभिकीय संलयन होता है और परमाणु बम में नाभिकीय विखंडन होता है। आते हैं पांचवा नंबर क्वेश्चन में, उस उच्चतर ताप पर कौन सी प्रक्रिया प्रक्रिया पूरी की जाती है? नाभिकीय संलयन, यानी ज़्यादा जिसमें ऊर्जा होता है वो नाभिक नाभिकीय संलयन होता है। सिक्स नंबर क्वेश्चन पे आते हैं, बायोगैस का मुख्य घटक क्या होता है? मीथेन होता है। सातवां नंबर क्वेश्चन, सौर ऊर्जा को सीधे विद्युत से विद्युत में बदलने वाली युक्ति क्या कहलाती है? सौर सेल कहलाती है। अगला नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं कि दो हल्के नाभिकों को जोड़कर एक भारी नाभिक बनाने की क्रिया को क्या कहा जाता है? नाभिकीय संलयन कहा जाता है। नाइन नंबर क्वेश्चन कह रहा है क्या, जीवाश्म ईंधन की ऊर्जा का वास्तविक स्रोत क्या है? सूर्य है। जीवाश्म ईंधन की ऊर्जा का वास्तविक स्रोत सूर्य है। दसवां नंबर क्वेश्चन कह रहा है क्या, किसी भारी नाभिक के दो परिच्छाकृत छोटे नाभिकों में टूटने की प्रक्रिया क्रिया को क्या कहा जाता है? नाभिकीय विखंडन कहा जाता है। अभी बतलाया परमाणु बम जो होता है नाभिकीय विखंडन पर टूट टूट के बिखरता है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तो ग्यारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है क्या, ग्यारह, ऊर्जा स्रोत का चयन निर्भर करता है स्रोत से ऊर्जा निष्क्रिय निष्कर्षण की सुगमता एवं लाभप्रदता। आगे का क्वेश्चन हम लोग देख रहे हैं तो ये क्वेश्चन आप लोग देख लीजिए, उतना खास इंपॉर्टेंट है नहीं। ये देख रहे हैं ऊर्जा का नाभिकीय स्रोत क्या होता है? लकड़ी होता है। ये भी क्वेश्चन आप लोग देख लीजिए, थोड़ा सा वीडियो छोटा बना रहे हैं, आप लोग का कल एग्जाम है इसीलिए छोटा वीडियो है। सौर पैनल किस प्रकार बनाया जाता है तो वो भी देख लीजिए आप लोग। नीचे आते हैं क्वेश्चन, कार्य का एसआई मात्रक जूल, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ऊर्जा का एसआई मात्रक जूल होता है, ये भी इंपॉर्टेंट है। पेट्रोलियम ऊर्जा का का कैसा स्रोत है? अनवीकरणीय स्रोत है, ये भी इंपॉर्टेंट स्रोत ये है। अनवीकरणीय स्रोत उसे कहते हैं जो फ्यूचर में, भविष्य में समाप्त हो जाए, और नवीकरणीय स्रोत उसे कहते हैं जो भविष्य में ना समाप्त हो। आज के वीडियो में बस इतना ही था। ये फिजिक्स है, केमिस्ट्री और बायो भी मैं अपलोड कर दूंगा। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, सब्सक्राइब करके रखिएगा तो आपको जल्दी मिल जाएगा और आप लोग पढ़ लीजिएगा। एग्जाम की पूरी तैयारी कराई जा रही है मेरे यूट्यूब चैनल पे। आगे जो जो चीज़ का एग्जाम पड़ेगा सब चीज़ की तैयारी कराई जाएगी। अगर आप चाहते हैं हर चीज़ की तैयारी का इन्फॉर्मेशन मिले तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। आप लोग सबका स्क्रीनशॉट कर सकते हैं। आज के वीडियो में बस इतना ही था। जय हिंद।